हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज के इस टॉपिक में हम स्वराज पार्टी को देखेंगे। अ, अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो जो है बनाया था असहयोग आंदोलन का, फिर देखा कि जो है असहयोग आंदोलन पे तो ऑलरेडी जो है मैं बना चुकी हूँ। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं स्वराज पार्टी से। लास्ट वाला वीडियो हमारा असहयोग आंदोलन का था और कांग्रेस। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। कांग्रेस ने 1919 के भारतीय शासन अधिनियम द्वारा स्थापित केंद्रीय व प्रांतीय विधानमंडल के 1920 में हुए चुनावों का बहिष्कार किया। सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में अलग हुए नेशनल लिबरल फेडरेशन ने 1920 के चुनावों में हिस्सा लिया। 1921 में अहमदाबाद अधिवेशन में मौलाना हसरत मोहानी ने प्रस्तावित किया कि स्वराज को सभी प्रकार के विदेशी नियंत्रण से मुक्त संपूर्ण स्वतंत्रता के रूप में परिभाषित किया जाए, अर्थात संपूर्ण स्वराज को कांग्रेस का लक्ष्य मानने का प्रस्ताव रखा। जून 1922 में कांग्रेस ने अपनी भावी रणनीति के लिए सविनय अवज्ञा जाँच समिति की स्थापना की। इसके अध्यक्ष हकीम अजमल खान थे तथा प्रतिवेदन मोतीलाल नेहरू ने तैयार किया। इसके अन्य सदस्य जो है डॉक्टर अंसारी, सी राजगोपाला, विट्ठल भाई पटेल और कस्तूरी रंगा थे। कांग्रेस का परिवर्तनवादी गुट देखते हैं। असहयोग आंदोलन के स्थगित से उत्पन्न निराशा ने कांग्रेस में एक नई विचारधारा को जन्म दी जन्म दिया जो परिवर्तनवादी कहलाते हैं। इसके सूत्रधार मोतीलाल नेहरू थे व चित्तरंजन दास थे, क्योंकि इन्होंने ही जो थे इसका असहयोग आंदोलन का विरोध भी किया था। सी आर दास और जिन्ना और ये सभी, इन दोनों ने विधानमंडलों में प्रवेश कर इसके भीतर कार्यवाही को ठप करके राष्ट्रीय आंदोलन को जारी रखने की रणनीति बनाई। इस प्रकार स्वराज पार्टी का मुख्य उद्देश्य विधानमंडलों तक पहुँच गया। 1919 के सुधारों का खोखलापन उद्घाटित करना व परिषद के सभी कामों में रुकावट डालना, नौकरशाही को बेनकाब करना व असहयोग को विधानमंडल में पहुंचाना था। 16 दिसंबर 1922 को मोतीलाल नेहरू व मदन मोहन मालवीय ने इंडिपेंडेंट जो है पार्टी बनाई। तो कभी-कभी पूछ लेता है इंडिपेंडेंट पार्टी किसने बनाई, तो 16 दिसंबर 1922 डेट हमें याद कर रखना है। और मदन मोहन मालवीय, दो लोग हैं, कभी इसका नाम दे देते हैं तो कभी इसका, और कभी दोनों। तो मोतीलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय ने बनाई थी। 1922 के कांग्रेस के गया अधिवेशन में मोतीलाल व सी आर दास ने चुनावों के माध्यम से विधानमंडलों में प्रवेश का प्रस्ताव रखा, जिसे कांग्रेस ने बहुमत से अस्वीकार कर दिया।
कांग्रेस का अपरिवर्तनवादी गुट सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल व डॉक्टर अंसारी जैसे अपरिवर्तनवादी व कट्टर गांधी समर्थक नेताओं ने परिवर्तनवादियों मोतीलाल व सी आर दास, अजमल खां के विचारों को अस्वीकार कर गांधी के रचनात्मक कार्यों जैसे चरखा कातना, हरिजन उद्धार, मद्य त्याग जैसे कार्यक्रमों का समर्थन किया। अपरिवर्तनवादियों ने गांधी सेवा संघ की स्थापना की। इसके सदस्यों में राजेंद्र प्रसाद, राजगोपालाचार्य, सरदार वल्लभ भाई पटेल, गंगाधर राव, जमनालाल बजाज प्रमुख थे। अपरिवर्तनवादियों के एक प्रतिनिधि मंडल ने गांधी जी के रचनात्मक कार्यों को पूरा करने व उन्हें लोकप्रिय बनाने के लिए पूरे देश का दौरा किया। और अपरिवर्तनवादियों ने सरदार वल्लभ भाई पटेल तथा विट्ठल भाई पटेल के नेतृत्व में अप्रैल 1923 में नागपुर में सत्याग्रह चलाया, जिसे झंडा सत्याग्रह कहते हैं। यह सत्याग्रह कांग्रेस ध्वज के प्रयोग को रोकने के विरुद्ध हुआ। इस सत्याग्रह में स्थानीय कांग्रेसियों ने नागपुर चलो का नारा दिया। स्वराज पार्टी का गठन देखते हैं तो चुनाव द्वारा विधान मंडल में प्रवेश के प्रस्ताव को अस्वीकार करने पर गया कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष सी आर दास व मोतीलाल ने कांग्रेस से त्याग पत्र दे दिया और 31 दिसंबर 1922 को स्वराज पार्टी के गठन की घोषणा की। सी आर दास देशबंधु के नाम से प्रसिद्ध थे। इन्होंने कहा कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं। परिवर्तनवादियों सी आर दास व मोतीलाल नेहरू ने मार्च 1923 में इलाहाबाद में कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी व स्वराज पार्टी की स्थापना की। सी आर दास स्वराज पार्टी के अध्यक्ष व मोतीलाल नेहरू सचिव थे। हकीम अजमल खां भी स्वराज पार्टी में सम्मिलित थे। एन सी केलकर व विट्ठल भाई पटेल स्वराज पार्टी के सह संस्थापक थे। स्वराज पार्टी को मालवीय जयकर एवं श्रीनिवास अयंगर जैसे राष्ट्रवादी नेताओं का भी समर्थन प्राप्त था। इस प्रकार कांग्रेस में परिवर्तनवादी एवं अपरिवर्तनवादी को दो दल बना दो दल बन गए। स्वराज पार्टी ने अपने को कांग्रेस के विभिन्न अंग के रूप में ही प्रचारित किया तथा अहिंसा व असहयोग में अपनी प्रतिबद्धता को प्रकट की। सितंबर 1923 में दिल्ली में मौलाना आज़ाद की अध्यक्षता में कांग्रेस के विदेश अधिवेशन में स्वराज पार्टी व उनके कार्यक्रम को कांग्रेस के अंतर्गत ही मान्यता दी गई। इस प्रकार कांग्रेस एक और विभाजन से बच गई। कांग्रेस ने स्वराज दल के कार्यों को अड़ंगा बंद डालने की नीति बनाई, नीति बताया। डॉक्टर जाकिर हुसैन का कहना था कि स्वराजवादियों की स्थिति उन व्यक्तियों जैसी थी जो अपनी रोटी को रखना भी चाहते थे और खाना भी चाहते थे। दिसंबर 1923 में काकीनाडा में हुए कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकर्ताओं को चुनाव लड़ने व मतदान करने की अनुमति 1923-24 में मिल गई। और 1923 के विधान मंडल चुनावों में स्वराज पार्टी के घोषणा पत्र में उन्होंने ये प्रतिज्ञा ली कि वे केंद्रीय व प्रांतीय विधान परिषदों में सरकार के कामकाज को बाधित करेंगे। 1923 के चुनावों में स्वराजियों ने केंद्रीय विधानमंडल की 101 में से 52 सीटों पर जीत हासिल की। प्रांतीय विधानमंडलों में मध्य प्रांत में स्वराज पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिला। बंगाल में वे सबसे बड़े दल के रूप में उभरे तथा बम्बई व उत्तर प्रदेश में संतोषजनक सफलता मिली। स्वराज पार्टी को मद्रास, पंजाब में आशा के अनुरूप सफलता नहीं मिली। गांधी और दास का समझौता देखते हैं तो 6 नवंबर 1924 को गांधी जी और सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के मध्य जो है बंबई में एक समझौता हुआ। इसके अंतर्गत ये तय हुआ कि स्वराज पार्टी अपना काम कांग्रेस से स्वतंत्र होकर एक स्वायत्त निकाय के रूप में करेगी और स्वराज पार्टी का अलग सचिवालय होगा। तो अब ये कांग्रेस से अलग हो जाती है स्वराज पार्टी। ये समझौता गांधी और गांधी दास समझौता के नाम से प्रसिद्ध है। तो ये 1924 में 6 नवंबर में होता है। 1924 में कांग्रेस के बेलगाम में हुए वार्षिक अधिवेशन में गांधी दास समझौते की पुष्टि कर दी गई। 1925 ईस्वी में विट्ठल भाई पटेल केंद्रीय विधान परिषद सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में असेंबली के अध्यक्ष चुने गए। नगर पालिका चुनावों में सी आर दास कलकत्ता के मेयर, अहमदाबाद में विट्ठल भाई पटेल, पटना में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा इलाहाबाद में पंडित जवाहरलाल नेहरू मेयर चुने गए। मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में स्वराजियों ने 1924 में एक संशोधन प्रस्तुत किया और मांग की कि भारतीय संविधान का निर्माण भारतीय संविधान सभा के द्वारा ही होना चाहिए। स्वराजियों की विधान मंडल में प्रमुख उपलब्धियाँ देखते हैं तो 1919 के अधिनियम की जाँच के लिए 1924 में मुड्डीमैन समिति नियुक्त करवाना, sir Alexander Muddiman governor general की कार्यकारिणी परिषद में गृह सचिव थे।
कपास पर लगे उत्पादक शुल्क की समाप्ति व नमक कर में कटौती, श्रमिकों व मजदूर संघों के लिए कार्य। Muddiman committee, sir Alexander Muddiman की अध्यक्षता में ये समिति 1919 के अधिनियम के तहत लागू द्वैत शासन की जाँच के लिए 1924 में बनी। इसमें चार भारतीय सदस्य थे, sir Shiv Swami Iyer, doctor R P Paranjape, sir Tej Bahadur Sapru, Mohammad Ali Jinnah. इसमें 1925 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। रिपोर्ट के दो भाग थे। मेजोरिटी रिपोर्ट, इसमें आधिकारिक अधिकारियों ने रिपोर्ट दी कि द्वैत शासन सही लागू नहीं हुआ तथा इसे लागू होने का सही अवसर भी नहीं मिला, अतः इसने केवल छोटे सुधार माइनोर चेंज की सिफारिश की। माइनॉरिटी रिपोर्ट, इसमें गैर अधिकारी भारतीयों की राय शामिल थी जिन्होंने द्वैत शासन को पूर्णतः विफल बताया। मिड्डीमैन समिति की सिफारिशें थी द्वैत शासन की आलोचना करना। आगे देखते हैं, 1919 के अधिनियम के ढांचों के मूलभूत परिवर्तन की सिफारिश भी करना था। इस हेतु एक शाही आयोग के गठन की सिफारिश भी करना था। अब स्वराज पार्टी में संकट देखते हैं तो जून 1925 में चितरंजन दास की मृत्यु के बाद स्वराज पार्टी कमजोर हो गई तथा पार्टी दो गुटों में बंट गई। सरकार के साथ सहयोग करने वाले स्वराज पार्टी का गुट प्रत्युत्तरवादी कहलाया। यह गुट हिंदू हितों की रक्षा के लिए सरकार के से साथ सहयोग करने का इच्छुक था। इस गुट में एम सी केलकर और एम आर जयकर, मदन मोहन मालवीय आदि थे। बम्बई के स्वराजवादियों ने भी प्रत्युत्तरवाद या प्रतियोगी सहयोगी की नीति का समर्थन किया तथा मध्य प्रांत में तो विधानसभा में स्वराज दल के अध्यक्ष Shri S V Tambe governor की कार्यकारिणी परिषद के सदस्य बन गए। मोतीलाल नेहरू ने पहले तो इस सहयोगियों को डांटा, किंतु बाद में इन सहयोगियों से समझौता कर लिया जो साबरमती समझौते के नाम से प्रसिद्ध है। इस समझौते में लाला लाजपत राय, केलकर, डॉक्टर मुंजे, सरोजनी नायडू, एम एस आड़े आदि ने भाग लिया। गांधी जी भी इस अवसर पर उपस्थित थे। इस समझौते के अनुसार यह तय हुआ कि यदि सरकार प्रांतों में मंत्रियों के हाथों में उत्तरदायित्व सौंपने को तैयार हो तो उसे सहयोग किया जा सकता है और गवर्नर की कार्यकारिणी का सदस्य बनना स्वीकार किया जा सकता है। बाद में मालवीय व लाला लाजपत राय ने स्वतंत्र कांग्रेस पार्टी की स्थापना की, जिसके पास राजनीतिक नरमवाद व स्पष्ट हिंदूवाद का मिला जुला कार्यक्रम था। प्रतियोगी सहयोग के समर्थक जयकर, मुंजे और केलकर भी कांग्रेस से अलग हो गए। सरकार के साथ सहयोग न करने वाला गुट अप्रत्युत्तरवादी कहलाया।
1926 के चुनाव में स्वराज पार्टी को विशेष सफलता नहीं मिली क्योंकि उसे विद्रोही कार्यकर्ताओं व हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिकता का सामना करना पड़ा। 1926 में ही स्वराज पार्टी एक तरह से समाप्त हो गई। 1925 में मोतीलाल नेहरू थल सेना के भारतीयकरण के लिए बनाई गई स्कीन समिति इंडियन सैंड हर्स समिति के सदस्य बने। इस समिति के अन्य भारतीय सदस्य मोहम्मद अली जिन्ना था, रामास्वामी अयंगार तथा एम चंद्र राव थे। भारत के प्रधान सेनापति lieutenant general sir Andrew Skene इसके अध्यक्ष बनते हैं। स्कीन समिति। 1928 में केंद्रीय विधान मंडल में पेश किए गए पब्लिक सेफ्टी बिल का सभी राष्ट्रीय शक्तियों ने विरोध किया। मोतीलाल नेहरू ने इसे भारतीय राष्ट्रवाद पर सीधा हमला व गुलाम भारतीय गुलामी विधेयक नंबर वन की संज्ञा दी। स्वराज पार्टी स्वराजवादी अपने लक्ष्य व कार्यक्रम में पूरा अवसर मिलने के बाद भी असफल रहे। उसकी असफलता के बाद कांग्रेस की बागडोर पुनः गांधी जी को मिली। चितरंजन दास की मृत्यु हो जाती है और बंगाल में कांग्रेस दो गुटों में बढ़ गई। एक गुट जितेंद्र मोहन सेन गुप्ता अनुशीलन समिति और दूसरा जो है सुभाष चंद्र बोस युगांतर समूह। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दूसरे चरण के बाद कुछ लोगों ने स्वराज पार्टी को पुनर्जीवित करने की बात चलाई। इसमें Asaf Ali, S Satyamurthy, M A Ansari, K M Munshi, B C Roy व रामास्वामी अयंगर प्रमुख थे। 1933 में सत्यमूर्ति ने मद्रास स्वराज पार्टी का गठन किया और के एम मुंशी एवं सत्यमूर्ति कांग्रेस के अंदर संविधानवादी समझे जाते थे। तो ये था यहाँ पर स्वराज पार्टी से संबंधित ये वीडियो। अब अगला जो है साइमन कमीशन का होगा। तो मिलते हैं हम अगले अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।